संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक और सामाजिक मामलों की आबादी प्रभाग की ओर से जारी की गई वर्ल्ड पॉपुलेशन प्रोस्पेक्ट्स 2019 रिपोर्ट के मुताबिक साल 2050 तक वैश्विक आबादी में और दो अरब लोग जुड़ जाएंगे। दुनिया की आबादी अगले 30 सालों में 2019 तक 7.7 अरब से बढ़कर 9.7 अरब हो जाएगी। भारत उन नौ देशों में से एक है जिनकी आबादी 2050 तक वैश्विक आबादी का दोगुने से अधिक होने का अनुमान है। संयुक्त राष्ट्र की इस रिपोर्ट में लगाए गए अनुमान के मुताबिक 2050 तक भारत की आबादी में 27.3 करोड़ लोग और जुड़ जाएंगे और भारत अगले आठ सालों में यानी 2027 तक दुनिया का सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा। इस दौरान भारत की आबादी चीन की आबादी को पार कर जाएगी। रिपोर्ट के मुताबिक 2019 में भारत की अनुमानित आबादी 1.37 अरब है और चीन की 1.43 अरब, जबकि 2027 तक भारत के चीन की आबादी को पार करने का अनुमान है। 2019 और 2050 के बीच में 55 देशों की आबादी में एक फीसदी की कमी आने का भी अनुमान है। दुर्घटनावश 2010 में 27 देशों की न्यूनतम आबादी में एक फीसदी की कमी आई है। कई देशों की आबादी में गिरावट का ये बढ़ रहा रुझान प्रजनन क्षमता के कमजोर होने का इशारा है। कुछ मामलों में अन्य देशों में विस्थापन भी इसका एक कारण हो सकता है। आबादी घटने वाले इन 55 देशों में से एक चीन की आबादी 2050 तक 2.2 फीसदी यानी 3.14 करोड़ घटने का अनुमान है। इसी अवधि में भारत की आबादी में 27.3 करोड़ लोगों के और जुड़ने का अनुमान है। भारत लगभग 1.5 अरब लोगों के साथ दुनिया का सबसे अधिक आबादी वाला देश बना रह सकता है। इसके बाद 1.1 अरब आबादी के साथ चीन दूसरे और तिहत्तर दशमलव तीन करोड़ की आबादी के साथ नाइजीरिया तीसरे और तैंतालीस दशमलव चार करोड़ की आबादी के साथ अमेरिका चौथे स्थान पर रह सकता है। वहीं पाकिस्तान की आबादी चालीस दशमलव तीन करोड़ रहने का अनुमान है। दुनिया की आबादी का एक हिस्सा तेजी से बुजुर्ग भी हो रहा है। पैंसठ या इससे अधिक आयु वर्ग के लोग 2050 तक तेजी से बढ़ेंगे। दुनिया में छह में से एक आदमी इस आयु वर्ग का हिस्सा होगा, जबकि 2019 में 11 में से एक शख्स इस आयु वर्ग का हिस्सा है। इस शताब्दी के अंत में दुनिया की आबादी लगभग 11 अरब के साथ अब तक के शीर्ष पर होगी।